ISRAEL-IRAN युद्ध अब लगभग छिड़ने वाला है। सबसे बड़ी तैयारी हो चुकी है। ईरान को पता चल चुका है कि देर सवेर इजराइल हमला करेगा। आज जहां इजराइल के एक हमले में हमास का दूसरा बड़ा नेता, हानिया के बाद दूसरा बड़ा नेता जो है वो मारा गया है। ये भी सबसे बड़ी खबर है जो मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन बात इससे बड़ी हो गई है। उसके बदले में इजराइल का चीफ ऑफ स्टाफ, जो तस्वीरें आपको दिखा रहा हूं, ये चीफ ऑफ स्टाफ है इजराइल का, इसको भी आ, आ, गोली लगने से मौत हुई है। तो युद्ध में इजराइल का चीफ ऑफ स्टाफ जो है वो मारा गया है। ये सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। और इजराइल की एक बड़ी गलती, सोचिए, Israel made the mistake of publishing footage of Yahya Sinwar last moments wearing of kufiya. तो सोचिए, याह्या सिनवार की मौत का बदला ले लिया है और इजराइल का चीफ ऑफ स्टाफ जो है वो अब इस दुनिया में नहीं रहा। लेकिन सबसे उससे भी बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है, Herzi Halevi Israel chief of staff has been assassinated. ये बड़ी खबर है जो मैं आपको बता रहा हूं, सबसे बड़ी खबर है गाजा से। तस्वीरें देखिए, पहले नंबर पर बेंजामिन नेतन्याहू प्रधानमंत्री, minister of defence Yoav Gallant और chief of staff general staff Herzi Halevi, इसकी मौत हो गई है। ये बड़ी आ, आ, सबसे बड़ी सफलता है अगर गाजा में युद्ध के बाद देखें फिलिस्तीन हमास की, तो सबसे बड़ी सफलता है। लेकिन युद्ध जो है वो लगातार छिड़ रहा है। चार तस्वीरों से मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं कि ईरान ने भी किस तरह की तैयारी की है। ये तो साफ है जिस तरह से हमला हुआ है, जहां इजराइल को लग रहा था कि वो हमास और फिलिस्तीन की तरह निपटा देगा लेबनान को और ईरान को, यमन को, वो सपना उसका पूरा होता हुआ नहीं दिख रहा है। और ये पहली तस्वीर देखिए, ये पहली तस्वीर उन फाइटर पायलट की है, असद नसीर ने इसको शेयर किया। इन तस्वीरों को दूसरे विंडो में देखिए, एक तरफ हम आपको ईरान का झंडा और ईरान के प्रमुख नेता खामनेई की तस्वीरें दिखा रहे हैं और दूसरी तरफ फाइटर प्लेन दिखा रहे हैं। तो ईरान ने अपने बैंक बंकर में फाइटर प्लेन की पूरी तैयारी कर रखी है। और ये देखिए एक सीरीज है, ड्रोन सीरीज, ड्रोन जो है वो ईरान के पास है और वो कारगर साबित हो रहा है। ये एक दूसरा और ड्रोन का मॉडल देखिए। तो ईरान इस युद्ध के लिए कमर कस चुका है। और सबसे खतरनाक इन मिसाइलों को देखिए, तो युद्ध के कगार पर है दुनिया, एक और बड़े विश्व युद्ध के कगार पर है। और जहां इजराइल के बारे में कहा जा रहा है कि इजराइल ने लगभग तैयारी कर ली है कि वो ईरान पर हमला करेगा, लेकिन उससे भी खतरनाक है कि ईरान, ईरान ने अपनी पूरी मुकम्मल तैयारी कर ली है और इजराइल का प्रमुख स्टाफ मारा गया है, आर्म्ड स्टाफ मारा गया है, सेना का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। इस युद्ध में जो सबसे खास बात है कि अभी भी चाहे वो यमन के लड़ाके huthi हों, चाहे लेबनान का लड़ाका हिजबुल्लाह हो या फिर हमास हो, वो सब मिलिट्री बेस पर हमला कर रहे हैं। लेकिन ये तय है कि अभी भी इजराइल जो है वो अभी भी आम लोगों को निशाना बना रहा है और इसलिए उसकी पॉपुलैरिटी जो है वो घट रही है। इजराइल में वहीं विद्रोह भी हो रहा है। इजराइल में लगभग एक करोड़ की आबादी और लोग कह रहे हैं कि युद्ध जो है वो किसी भी तरीके से सही नहीं है। तो ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूँ, युद्ध की लगभग तैयारी हो रही है, लेकिन इजराइल के लोग काफ़ी नाराज हैं और बेंजामिन नेतन्याहू का लगातार विरोध हो रहा है। इसी बीच तुर्की ने भी चेताया है कि हम किसी भी कीमत पर यह हमला नहीं करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि युद्ध न हो। लेकिन इजराइल की माने तो इजराइल चाहता है कि अमेरिका चुनाव से पहले ही इजराइल पर हमला किया जाए और ये सबसे बड़ी खबर है जो आपको बता रहा हूं। इससे पहले भी ईरान ने बड़ी, बड़े पैमाने पर बमबारी की थी, मिसाइल दागे थे। इससे साफ है कि ये युद्ध बड़ा होता जा रहा है और ईरान को सस मिसाइल्स, ये वो मिसाइल की तस्वीरें हैं जो ईरान के पास है और उसने पहले हमला किया था और अब पूरी तरह से तैयारी चल रही है। इजराइल के, इजराइल तैयारी कर रहा है कि वो हमला करेगा, किसी भी कीमत पर हमला करेगा और इजराइल ने भी अपनी तैयारी को मुकम्मल अंजाम तक पहुंचा रहा है। वहीं ईरान ने साफ-साफ कहा है कि अगर अब हमला होता है तो हम सीधे-सीधे नक्शे से गायब कर देंगे इजराइल को। तो दुनिया की सबसे बड़ी खबर है, अगर आप इंटरनेशनल खबर की बात करें तो सबसे बड़ी खबर है किस तरह से इजराइल और ईरान के बीच का युद्ध जो है वो अब बड़ा होते जा रहा है। और वहीं तो 102 मिसाइल जो है वो ईरान पर एक बार एक साथ छोड़ा जा रहा है, तो ये बड़ा नुकसान है। और आज की नुकसान की अगर बात करें तो आपको जानकर हैरानी होगी, फिलिस्तीन रेसिस्टेंस ने वेस्ट बैंक तुबाज अल थगरा स्ट्रीट पर एक उच्च प्रभाव वाले विस्फोटक उपकरण से आईडीएफ सैनिक सैन्य बुलडोजर को निशाना बनाया। लड़ाके मशीन गन और विस्फोटक उपकरण के साथ शहर पर हमला कर रहे थे। आईडीएफ लड़ाई में लगी हुई, तो सोचिए अभी भी इजरायली सेना को हमास से तगड़ी टक्कर मिल रही है और वो हमास पर भी खत्म करने में काबू, सफलता नहीं पाया है, नहीं वो अब तक फिलिस्तीन पर कब्जा कर पाया, लेकिन युद्ध लगातार बढ़ता जा रहा है। और टेलीग्राम पर रेजिस्टेंस न्यूज नेटवर्क के आधिकारिक हैंडल पर, पर भरोसा इसने याह्या सिनवार की मौत की खबर की पुष्टि नहीं की है। तो ये सबसे बड़ी खबर है, याह्या सिनवार की हत्या मौत के बाद दावा किया है। वहीं इजराइल के चीफ ऑफ स्टाफ की मौत का भी अब लगभग दावा किया जा रहा है। और लेबनान अल लेबनान में दो आईडीएफ मरकेवा टैंक को हिजबुल्लाह ने नष्ट कर दिया है। आज की चौथी घटना जब इजराइल टैंकों के पास अत्याधुनिक ट्रॉफी इंटरसेप्शन सिस्टम था, तब हिजबुल्लाह सफल कैसे हो रहा है, यह क्लिक है। तो लगातार आयरन डोम रडार जो है वो भी फेल हो रहा है। और ये बात सही है कि जो जो नेतन्याहू के जो मंत्री हैं सिमोट्रिच और बेन ग्यूअर, उनसे लोग नाराज है और कह रहे हैं कि आप इस युद्ध में शामिल होइए। तो सबसे बड़ी खबर है आज की, हिजबुल्लाह ने जबरदस्त एयर स्ट्राइक करके इजराइल के कार्मियल, मालोट, तरसीहा, बेइजन्ना और अल जलील इलाकों को हिला दिया है। तो ये सबसे बड़ी खबर है और ईरान के लिए, ईरान ने भी लगभग युद्ध की तैयारी शुरू कर दी है। बड़ी खबर है। वहीं इजराइल के लिए सबसे दुखद खबर है कि उसके चीफ ऑफ स्टाफ जो है, chief of staff has been assassinated, उसकी हत्या हुई है, मारा गया है। और अब ईरान ने भी अपनी तैयारी मुकम्मल कर दी है। ये युद्ध लगातार बड़ा होता जा रहा है। एक बार फिर से बता दें, युद्ध लगभग अब ये युद्ध लगभग एक और एक, एक साल दस दिन, लगभग ग्यारह दिन इस युद्ध को हो रहा है। और कहाँ इजराइल को गुमान था कि वो सप्ताह दो सप्ताह में फिलिस्तीन पर कब्जा कर लेगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया है। फिलिस्तीन पर कब्जा नहीं हुआ है, युद्ध लगातार बड़ा होता जा रहा है। वहीं इस युद्ध में नए मोर्चे पर भी इजराइल को लड़ना पड़ रहा है। पहले लेबनान के लड़ाके हिजबुल्लाह इस युद्ध में शामिल हुए, उसके बाद जब से नसरल्लाह मारा गया है, अब लेबनानी सैनिकों ने भी, चूंकि लेबनान पर खुलेआम इजराइल ने हमला किया, तो अब लेबनान भी मिसाइलें दाग रहा है। वहीं ईरान ने भी मिसाइल दागी है और वो सबसे बड़ी चुनौती है इजराइल के लिए। और यमन के लड़ाके हुती लगातार समंदर में मोर्चा थामे हुए हैं। मैं फिर कह रहा हूं, अभी भी सिर्फ धमकी दे रहा है इजराइल, अभी भी उसकी, अभी तक वो ईरान पर हमला नहीं कर पाया है। लेकिन अगर ईरान पर हमला होता है तो ये बड़ा युद्ध होगा, क्योंकि ईरान पूरी दुनिया को पता है कि उसके पास एटम बम भी है और रूस और चीन के हथियार भी मिल रहे हैं। ये भी बात सही है कि ईरान जो है वो एक मुस्लिम राष्ट्रों की बात करे, मुस्लिम देशों की बात करे तो एक मजबूत देश है और उसने भी पूरी तैयारी कर ली है। तो युद्ध और बड़ा हो सकता है, बहुत भयानक हो सकता है और विश्व युद्ध के तरह हो सकता है, क्योंकि इस युद्ध में जहां इजराइल के साथ यूरोप और अमेरिका है, वहीं इस युद्ध में ईरान के साथ रूस और चीन है जो हथियारों की सप्लाई कर रहा है। तो ये सबसे बड़ा अपडेट है। एक करोड़ की आबादी वाले इजराइल सात मोर्चे पर घिरा हुआ है और फिलहाल अमेरिका चुनाव में व्यस्त है। कहा जा रहा है कि इसी दौरान इजराइल जो है वो ईरान पर हमला कर सकता है, लेकिन इजराइल ने भी अपनी पूरी तैयारी कर ली है और इजराइल के चीफ ऑफ स्टाफ के मारे जाने के बाद एक दहशत का माहौल है।
धीरे धीरे इजरायलियों का सब्र टूट रहा है और वो बेंजामिन नेतन्याहू से सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर युद्ध कब तक। बेंजामिन नेतन्याहू कह रहा है कि या तो हम जीतेंगे, हम युद्ध से लौट नहीं सकते। मैं फिर बता दूं, ये युद्ध इसलिए शुरू हुआ, चुनाव था, बेंजामिन नेतन्याहू की सत्ता जा रही थी, उसने राष्ट्रवाद के नाम पर देश को युद्ध में धकेल दिया। तो ये सबसे बड़ी खबर है। आपको यहाँ की जो जातिवादी मनुवादी मीडिया है वो सिर्फ इजराइल के हमले की खबर दिखाएगा, लेकिन इस युद्ध में इजराइल को भी भारी नुकसान हो रहा है और धीरे धीरे ईरान, फिलिस्तीन, आ, उसके बाद आपको बता दें huthi और हिजबुल्लाह के प्रति दुनिया भर में सिंपैथी बढ़ रही है, क्योंकि वो अभी भी सिर्फ मिलिट्री को टारगेट कर रहे हैं, जबकि इजराइल की तरफ से आम लोगों को टारगेट किया जा रहा है। तो ये सबसे बड़ी खबर थी। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।